नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का ई KYC करने की जो प्रक्रिया है स्टार्ट की गई है, इसको लेकर अंतिम तिथि निर्धारित कर दी गई है। और साथ ही ये भी हम आपको बताएंगे कि बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन है कि क्या हमें ई KYC करना जरूरी है। अगर आप मानिए जो लोग ई KYC नहीं कराते तो क्या उनका जो ये किस्त आने वाली है दसवीं किस्त वो मिलेगी या नहीं मिलेगी, और साथ ही ई KYC कोई अगर C S C V L A करते हैं तो उनको कितना कमीशन मिलेगा और अंतिम तिथि क्या है, कितने डेट के अंदर में, निर्धारित डेट के अंदर में जो है ई KYC करना जरूरी है। और उस डेट के बाद अगर आप ई KYC करते हैं तो फिर आपका प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का जो लाभ है वो आप नहीं ले पाएंगे। इसका पूरी डिटेल में आपको प्रोसेस दिखाने वाले और साथ ही प्रूफ भी दिखाने वाले। वीडियो को अंत तक देखिए सारी प्रक्रिया समझने के लिए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इस तरह का जो भी वीडियो होगा आपको मिल सकेगा। सबसे पहले ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको दिखाते हैं, बगल में आप फुटेज देखिएगा, हम आपको लगा देंगे जहाँ पे आ, सारी डिटेल में आपको क्लियर किया गया है। ये जो नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं ट्वीट किया गया था सीईओ सीएससी ई गवर्नमेंट के ओर से ये जो ट्वीट किया गया था। इसमें जब आप नीचे आएंगे तो देखेंगे एक ट्वीट किया गया था आपको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को लेकर। जब आप नीचे आएंगे तो कुछ दिन पहले ये 9 दिसंबर को ही ट्वीट किया गया था। यहाँ पे स्पष्ट क्लियर किया जा रहा है कि all farmer to get their e KYC done to receive their Maandhan amount after March 22, यानी जो भी किसान इसमें रजिस्टर्ड है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लिए, तो वो चाहते हैं उनका पैसा आते रहे, तो उनको 22 मार्च तक आपको ई KYC करना जरूरी किया गया है। हर किसान को ई KYC कराना जरूरी किया गया है। साथ ही यहाँ पे ये भी क्लियर किया गया कि जो भी सीएससी वाले हैं, यानी जो भी लोग सीएससी से ई KYC करेंगे फार्मर का, तो उनको पंद्रह रुपये इसका कमीशन आपको दिए जाएंगे। बदले में आप जो है किसी किसान का ई KYC करते हैं तो उनसे आप जो ऊपर से चार्ज लेते हैं वो तो लेंगे ही, बदले में आपको जो है पंद्रह रुपये इसका कमीशन भी मिलेगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे ये कहीं नहीं मेंशन किया गया कि ई KYC जो लोग नहीं करेंगे उनको ये जो किस्त आने वाली कुछ दिनों में दसवीं किस्त ये नहीं मिलेगा। ये चीज़ कहीं भी क्लियर नहीं किया गया। यानी एक चीज़ ध्यान रखिए कि अगर आप 22 मार्च तक ये काम नहीं करते हैं तो उसके बाद हो सकता है कि आपको अगली किस्त जो मिलेगी ग्यारहवीं किस्त वो आपको नहीं मिल सकता। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो इसके लिए हमने वीडियो दिए हुए थे कि किस तरीके से जो है आप सीएससी से किसी का भी ई KYC आप कैसे करेंगे, यानी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लिए आप क्या करें। नीचे चैनल के लोगों पे क्लिक करेंगे, वीडियो वाले सेक्शन में देखेंगे तो यहाँ पे हमने वीडियो दिए थे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का ई KYC CSC से आप कैसे करेंगे। इस वीडियो को आप देखिएगा। अगर आपका नो रिकॉर्ड फाउंड आता है या invalid otp का समस्या आता है तो ये जो है सर्वर के कारण हो रहा है। आपको घबराना नहीं है क्योंकि सर्वर थोड़ा सा एरर है, इस कारण से बहुत सारे लोगों को जो है ई के वाई सी करने में समस्या आ रही है। तो अभी टाइम है आपके पास, 22 मार्च तक आपको ये काम करना है। दो चार दिन रुक जाइए, दो चार दिन बाद सर्वर पूरी तरीके से अच्छे से काम करेगा, उसके बाद आप ई के वाई सी कर सकते हैं। तो यही अपडेट आपको देना था। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इस तरह का जो भी वीडियो होगा आपको मिल सकेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।